प्रखंड सिसाई अंतरगत ग्राम पंचायत शारदा के ग्राम लठ ठाग में नवनिर्मित मनुकामना सिद्शिव मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा यके एवं मंदिर उद्घाटन समारों का तीन दिवस्य कारिक्रम का शुभारम किया गया आज ग्राम लठ डाग से 201 महिलाओं ने कलश के साथ मंदिर से लेकर कोयन नदी तक पैदल चल कर पहुशे और पंडिर जी के द्वारा मंतरों चार के साथ कलश में जल भर कर पुना पैदल चल कर वापस मंदिर तक आए लगभग पाँच किलोमेटर की दूरी तैकिये सभी भक्त लोग ओम नवश्यवाय हरहर महादेव जैश्री राम के नारे से गून जुठा पूरा गाओ एवं गाजे बाजे के साथ कलश्यात्र का भवे आयोजन किया गया ये कार क्रम तीन दिवसिये के साथ आज दिनांग चार जून शनिवार को कलश्यात्रा यग्यमान शुद्धी करन पंचांग पूजन मंडप प्रवेश संध्या में कथा प्रवचन भजन किर्तन की आयोजन दिनांग पाँच जून मंदिर उधगाटन मंडपस्थ का पूजन समर्पन अधिवास नगर भ्रमन हरी किर्तन एवं संध्या प्रवचन और अंतिन तीसरे दिन 6 जून को श्री शिफ प्राण प्रतिष्ठा रूत्रविशेक श्रंगार पूजन पुर्णा हती एवं भंडारा के साथ समापन किया जाएगा अमडप का यहां जो मंदिर निर्मान हुआ कोई कारण बस दो फरवारी को प्राण परतिष्ठा होने वाला था लेकिन वो बाधित हो गया परिवारी कुछ तारिक में से लेके छेतत रखे हुए है प्रोग्राम इसमें सभी परकार के पुजन बिधी होंगे परवचन होंगे तथा भजन किर्टन का सभी परकार का आयोजन किया गया है हम लोग यहां सभी आस पास के जाओं पास परोष, सारदा, बरंदा, पोड़ा, पगया, भूर्शू सभी लोग यहां उपश्थिक हैं, आज का कलस यात्रा हम लोग का हुआ और फिर कल फे हम लोग का बिधी अनुपार काजिकरम में जो है सभजन आर्ती परवचन, मेरा नाम प्रभास चंडरा अभिकारी है, मैं गराम लटगा कहीं रादिकरम अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले